जी नमस्कार, मैं डॉक्टर अरुण आपके चैनल Puratan Vigyaan पर फिर से प्रस्तुत हूँ। कभी-कभी जीवन में बहुत महत्वपूर्ण बातों को भी, उन बातों को जिसे आसानी से लोगों को समझाया जा सकता है और समझाना जाना भी चाहिए, लेकिन उन बातों को मेडिकल टर्म में, साइंटिफिक टर्म में इतना उलझा दिया जाता है, उस बात को इतना गंभीर कर दिया जाता है कि जो आम जान को जानने की ज़रूरत है उस ज़रूरत से वो आम जन वंचित हो जाते हैं। जिसका लाभ वो आसानी से ले सकते हैं उस लाभ से वो वंचित हो जाते हैं और जीवन संकट में पड़ जाता है। जी हाँ, आज हम ऐसे ही बात करेंगे एक टॉपिक पर जिसका नाम है कैंसर। कैंसर का नाम सुनते ही शरीर में सिहरन पैदा हो जाता है, अच्छों अच्छों की हालत खराब हो जाती है। लेकिन आज हम बात करेंगे कैंसर के विषय में। इतनी आसान शब्दों में हम चाहते हैं कि इसको आप लोगों के सामने हम प्रस्तुत करें कि जिसे सुनकर आप लाभ उठा सकें। कहते हैं कि prevention is better than cure. हो जाने के बाद, कैंसर हो जाने के बाद उसे संभालना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम ऐसा क्या करें कि कैंसर हमें हो ही नहीं। अगर ये बातें आम जनों के समझ में आ जाए तो बहुत बड़ी आबादी इस संकट में आने से बच सकती है। जी हाँ, आज हम ऐसे ही बातों को बहुत ही आम भाषा में समझाने की कोशिश करते हैं। हर व्यक्ति के शरीर में कैंसर के कोशिकाएं, टीबी की कोशिकाएं, ट्यूबरकुलोसिस की कोशिकाएं, बहुत ऐसी बीमारी है जिसकी कोशिकाएं हर व्यक्ति के शरीर में मौजूद हैं। लेकिन जब वो कोशिकाएं आपस में संगठित हो जाती हैं तब वो अपना उग्र रूप धारण कर लेती हैं। इसको एकदम आम भाषा में ऐसे समझिए कि कैंसर की कोशिकाएं एक अपराधी कोशिकाएं हैं। हर कोशिका एक छोटा मोटा अपराधी तत्व है, एकदम अपराधी तत्व। जैसे हमारे समाज में छोटे मोटे अपराधी होते हैं, जेब कतरे होते हैं, पॉकेटमार होते हैं, उठाईगीर होते हैं, किसी का सामान कोई चोरी करके ले जाने वाले होते हैं, तो ऐसे अपराधी तत्व होते हैं हमारे शरीर में कैंसर कोशिकाएं। लेकिन जब वो कोशिकाएं आपस में एकत्रित हो जाती हैं किसी कारणवश, संगठित हो जाती हैं किसी कारणवश, तो जैसे पूरे एरिया का सारे छोटे मोटे अपराधी एक जगह एकत्रित होकर संगठित हो गए तो क्या करेंगे? पहले तो वो पॉकेटमारी करते थे, लेकिन जब बहुत सारे अपराधी संगठित होंगे तो वो कोई बड़ा अपराध करने की प्लानिंग करेंगे, वो बड़ा अपराध करने की कोशिश करेंगे, बैंक लूटने की कोशिश करेंगे, डाका डालने की कोशिश करेंगे, अपहरण करने की कोशिश करेंगे। तो यही प्रक्रिया हमारे शरीर में लागू है।
हमारे शरीर में कैंसर कोशिकाएँ हैं छोटे मोटे अपराधी की तरह यत्र तत्र सर्वत्र विचरित कर रहे हैं, घूम रहे हैं। लेकिन हमारे किसी ऐसे कार्य के कारण, किसी ऐसी एक्टिविटीज के कारण जब वो आपस में संगठित होने लगती हैं तो वो संगठित अपराध करने की कोशिश में कैंसर का रूप धारण कर लेती हैं। तो आज हम इसी को समझने की कोशिश करते हैं कि हम ऐसा क्या करें कि ये कोशिकाएँ आपस में संगठित न हो पाएँ। सिर्फ तीन बातें, अगर हम अपने जीवन में सिर्फ तीन बातों का ध्यान रखें तो ये कैंसर की कोशिकाएँ आपस में कभी भी संगठित नहीं हो पाएँगी। तो आइए उन तीन बिंदुओं पर हम बात करते हैं। हमारे वैदिक रिसर्चेज में, यौगिक रिसर्चेज में, आयुर्वेदिक रिसर्चेज में यह सिद्ध हो चुका है कि नीम, जो नीम की पत्तियाँ हैं, वो कैंसर सेल्स को एकत्रित न होने देती हैं। तो अगर हम अपने जीवन में नियमित रूप से एक सीमित मात्रा में नीम की पत्ती, सीमित मात्रा कहने का मतलब अगर आप 10 पत्ती रोज सुबह खा रहे हैं तो 10 पत्ती ही खाएँ। अगर एक सीमित मात्रा में नीम की पत्ती का नियमित सेवन करें तो ये कैंसर कोशिकाएँ आपस में कभी भी संगठित नहीं हो पाती हैं। तो जब संगठित ही नहीं हो पाएँगी तो ये कैंसर का रूप नहीं धारण कर पाती हैं। लेकिन नीम की पत्ती के साथ एक बात अवश्य ध्यान रखें, ये भी रिसर्च में सिद्ध है कि नीम की पत्तियाँ पुरुष के शुक्राणुओं को भी नष्ट कर देती है। तो अगर कोई पुरुष शुक्राणु का जिसे जरूरत है, अर्थात उसे प्रजनन की जरूरत है, वंश वृद्धि की जरूरत है, तो वो नीम की पत्तियों का सेवन न करें और करे भी तो नियमित रूप में ना करें। बस एक प्रिकॉशन नीम की पत्ती के साथ यही है। ऐसे अगर नीम की पत्ती का नियमित सीमित मात्रा में सेवन किया जाए तो कैंसर कोशिकाएँ कभी भी एकत्रित नहीं हो पाती हैं। दूसरी बात, इस तरह हम पुरुष के बारे में बताएँ कि नीम की पत्तियों से उनके शुक्राणुओं का नाश होता है, उसी तरह महिलाओं में भी, विशेषकर गर्भवती महिलाओं में शुक्राणु के विकास से ही गर्भ के अंदर बच्चा पलता है। तो शुक्राणु का विकास पूर्णतः मानव भ्रूण में होने में कम से कम चार साढ़े चार महीना लगता है। तो जो महिलाएँ गर्भवती हैं, अगर इस पद्धति में जाना चाहती हैं तो उनसे निवेदन है कि गर्भ, गर्भ की स्थिति में साढ़े चार महीना है। वैसे मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि पांचवा महीना तक, गर्भ से लेके पाँच महीने तक नीम की पत्ती का सेवन नहीं करें, क्योंकि इन पाँच महीनों में शुक्राणु का ही विकास होता रहता है। जब पाँचवें महीने में वो पूरा मानव भ्रूण में तैयार हो जाता है, शुक्राणु की पद्धति उसमें खत्म होकर मानव विकास की पद्धति शुरू हो जाती है। तो महिलाओं के लिए एक विशेष बात, आम कोशिकाओं के बनिस्पत कैंसर कोशिकाओं को 27 से 28 गुना ज्यादा भोजन की जरूरत पड़ती है। फिर से एक बार सुन लीजिए, आम कोशिकाओं के बनिस्पत कैंसर कोशिकाओं को 27 से 28 गुना ज्यादा भोजन की जरूरत पड़ती है। अगर हम अपने जीवन में जो भोजन खाते हैं, अगर भोजन के बीच का गैप कम से कम 8 और ज़्यादा से ज़्यादा 10 घंटे के गैप पर भोजन करें तो कैंसर कोशिकाओं का पोषण नहीं हो पाता है। वो छीन से छीनतर होता चला जाता है और शरीर के किसी कोने में बीमार सा पड़ा रहता है और आपका कोई बाल बांका नहीं कर पाता है। लेकिन हम अपने जीवन में आजकल देखते हैं कि थोड़ा-थोड़ा बहुत वैरायटी का खाना थोड़ा-थोड़ा बार-बार खाने की आदत लग गई है लोगों को। विशेषकर जब से ये पश्चिमी सभ्यता हावी, हावी हुई है, होटल में गए, जंक फूड खाए, अनर्गल खाना बार-बार खा के हम अपने शरीर के कैंसर कोशिकाओं को एकत्रित होने का, संगठित होने का मौका दे रहे हैं। तो दूसरी बात कि हम अपने शरीर में, अपने शरीर में कैंसर कोशिकाएं एकत्रित ना हो, इसके लिए हम अपने एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच में कम से कम 8 और ज़्यादा से ज़्यादा 10 घंटे का गैप निश्चित रखें। पुरातनी व्यवस्था में भी इसलिए उपवास की पद्धति रखी गई है कि उपवास करने से एक नियमित अंतराल पर साप्ताहिक करें, पाक्षिक करें, मतलब 15 दिन पर करें, तो कैंसर कोशिकाएं उस दरमियान छीन हो जाती हैं और संगठित होने की प्रक्रिया रुक जाती है। तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात, जिस तरह हमारे समाज में अगर अच्छी कानून व्यवस्था है और समाज के अंदर शांति है, एक अनुशासन है, तो वहां पे अपराधी पनप नहीं पाते हैं, अपराधी अपराध नहीं कर पाते हैं। यही बात हमारे शरीर के अंदर भी है। अगर हमारा मन शांत है, शरीर अनुशासित है, तो जो अपराधी कैंसर कोशिकाएं हैं वो भी कोई अपराध नहीं कर पाता है। अर्थात अगर हम मन से काफ़ी प्रसन्न रहे, प्रसन्नचित रहे, अपने जीवन में अनुशासन का पालन करें, नियत समय पे उठना, नियत समय पे सोना, नियत समय पर खाना, प्रसन्नचित रहना, पॉजिटिव थॉट्स को लेके रहना, ऐसे अगर आप रहते हैं उस स्थिति में भी ये अपराधी कोशिकाएं संगठित नहीं हो पाती हैं और कोई अपराध नहीं कर पाता है। तो इतनी महत्वपूर्ण बात को बिना मेडिकल टर्म के एक आम भाषा में मैंने समझाने की कोशिश की है।
और उम्मीद नहीं, विश्वास है कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। आप सबसे मेरा अनुरोध है कि इस बात को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और एक नम्र निवेदन है कि जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारा उत्साहवर्धन होता रहे। नमस्कार, धन्यवाद।